नमस्कार भाईयों अभी जो वीडियो बना रहे हैं यह है जियो केबल का और डेन केबल का जो अपना सेटप बोक्स है उसके लिए कभी-कभी क्या होता है कि बोक्स रिचार्ज होने के बाद भी इस तरह से योर सब्सक्रिप्शन पैकेज हैज एक्सपायर डिस तरह से लिखा हुआ आता है तो आप क्या करें सबसे पहले अपना टीवी ओन कर लें और इसमें देखें यह जो नमबर लिखा आ रहा है एन 70 यह 11 डिजिट और एन को मिला के 12 12 अच्छर होते हैं तो इसको जो है आपको रिट्रेक करना होता है इसको नमबर टाल के तो यह आप सबसे पहले इसक्रीन आप मतलब टीवी ओन कर लें उसके बाद आप देखेंगे यह नमबर सो कर रहा होगा एन से स्टार्ट होगा तो इसको रिट्रेक करने के लिए सबसे पहले रिट्रेक लिंक पर जाएं यह जो हम लिंक है डिस्क्रिप्शन विल दे दे रहें वहां से आप आसानी स रिट्रेक कर लेना सबसे पहले इसको रिट्रेक के लिए लिंक पर जाएं और आपके जो टीवी स्क्रीन पर नमबर है यानि जो नमबर आ रहा है एन से स्टार्ट है तो वह आप यहां पर टाइप कर दें तो हमारे पास जो नमबर है वह है एन 70181 उसके बाद 770457 बस इसक बस बोक्स आपका रिट्रेक हो जाएगा ध्यान यह दें कि जब आपका बोक्स रिचार्ज होगा तब यह टीवी चलेगा तो तीन से दो तीन मिनट में चालू हो जाता है और बाकी कोई दिकत नहीं आनी चाहिए तो वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यव आ बार अप सबस्टेखने के लिए आप संह से सो जाएगा यह भूब यह जगा पर में करने ख़ा ओर दो शेखने के लिएगा टन्यवादेखने के लिए।